चीजें बता रहा हूं उनको थोड़ा ध्यान से सुनिए। आप जब एप्लीकेशन को ओपन करेंगे आपको कोई भी ऐड वहां पे नहीं दिखेगी। कंपनी को टोटल पैसा कहां से जाएगा? ऐड से, है ना। और ऐड कहाँ है वो आपको एक्टिविटी करनी है। नीचे आपको दो एप्लीकेशन एक्स्ट्रा दिख रही होंगी सर। आप जैसे ही होम पेज पे आप देख लेना, थोड़ा सा नीचे देखेंगे आपको दो एप्लीकेशन दिख रही होंगी। पहली एप्लीकेशन जो है उसको आप इंस्टॉल करिए अपना मोबाइल नंबर डालकर, ठीक है। फिर उसके बाद दूसरी एप्लीकेशन इंस्टॉल करिए आप मोबाइल नंबर डालकर। और ये दोनों एप्लीकेशन आपको ऐसा नहीं है कि बार बार इंस्टॉल करना है, कुछ नहीं ऐसा है। एक बार सिर्फ अपना मोबाइल नंबर डालकर उसको रजिस्टर कर लेना है। पहली एप्लीकेशन का नाम है विन फ्री, ठीक है, और दूसरी एप्लीकेशन का नाम है न्यूज शॉर्ट्स। विन फ्री में आपको चार गेम दिया गया है, उन चारों गेमों को आप खेलना है और वहां पे टाइमिंग अपने आप मतलब चलेगी, खत्म हो जाएगी वो एक्टिविटी। और दूसरा न्यूज शॉर्ट्स पे आपको न्यूज देखना है, वो न्यूज पे आप जब न्यूज देख लेंगे और यहाँ पर गेम खेल लेंगे तो आप एक्टिव हो जाएंगे। सिमिलरली आपके लोग भी यही एक्टिविटी करेंगे तो वो भी एक्टिव हो जाएंगे। और इन्हीं दो ऐप के अंदर आपको एड्स भी आएंगी और वहीं से पैसा कंपनी को जाना है। अभी यहाँ पर कई लोग ये सोचेंगे कि यार ये तो मतलब एक्टिविटी बहुत ज़्यादा है, है ना, यहाँ पर तो चार पाँच मिनट लग रहे हैं।